मैं शपत लेता हूँ कि कोरोना महामारी से बचने के लिए लोगों की मदद करूँगा, सुरच्छा के सभी उपाय अपनाऊंगा बैतुल के DSP संतोष कुमार पटेल कोरोना वाइरस को लेकर शपत दिला रहे हैं इन लोगों ने लोगडाउन का उलंगन किया था, लिहाजा DSP ने सबको शपत दिला कर आगे से लोगडाउन न तोड़ने की नसीहत भी दी दरसल ये सभी लोग बाहर घूम रहे थे, लेकिन इसी दौरान DSP संतोष कुमार पटेल अपनी गश्ती टीम के साथ वहाँ पहुँच गए जब लोगडाउन तोडने वालों से पूछा गया कि आखिर वो घर से बाहर क्यों निकले हैं तो इन लोगों ने दलील दी थी कि सेहत बनाने के लिए, फिर क्या था, DSP साथ ने शर्त रख दी कि अगर उन्होंने 30-30 डंट बैठक लगा दिये तो उन्हें छोड़ दिया जाएगा, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाए लिहाजा DSP ने एक एक हजार का जुर्माना लगा कर सब को नसीहत देते हुए छोड़ दिया तो मुझे लगा कि ये फिटनेस की बात कर रहे हैं तो इन्हें एक कोई अच्छी सजादो जिससे इनकी फिटनेस भी वड़े और इन्हें याद भी रहे तो छोड़ने की बात तै हुई कि 30 दंड बैठक जो लगाएगा उसी को छोड़ा जाएगा फिर हमने पूरे ग्राउंड में सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सभी को गेर गेर खड़ा किया बीच में मैंने भी दंड बैठक लगाई लेकिन हाल ये रहा कि कोई 5-10 से जादे नहीं लगा पाया मैंने 30 दंड बैठक लगाई थी फिर नहीं लगा पाये तो सभी के एक जिनकी बाई वहान का था मोटर साइकल का था उनके 1000 जार रुपए के चालान बनाए उसके बाद उनको छोड़ दिया संतोष कुमार पटेल कोरोना लॉकडाउन के दौरान अपने अलग अंदास की वज़ा से चर्चा में है उन्होंने कोरोना पर पुलिस वालों के उत्सावर्धन के लिए एक गीत भी लिखा है जिसे डियेसपी अजय गुपता ने ड्यूटी के दौरान गाया भी था कोरोना संकट को देखते वे राजे में पुलिस करमी मुस्तैद है और वो लॉकडाउन का पालन कराने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं बैतुल से राजेश भातिया की रिपोर्ट करें, जिसे राजेश करने की बातिया कर रहे हैं